हेलो नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मैं अंकित एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका अपनी क्लास Agri institute UP पे। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी बहुत अच्छी चल रही होगी। कहते हैं कि जहां तेरी याद ना आए वो तन्हाई किस काम की, जो बिगड़े रिश्ते ना बना दे वो खुदाई किस काम की। बेशक हमें जाना है अपनी मंजिल तक, पर जहां से अपने ही ना दिखाई दे वो ऊंचाई किस काम की, वो ऊंचाई किस काम की। तो दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं Manav dant के बारे में। मानव में कितने प्रकार के दांत पाए जाते हैं और इन दांतों के नाम क्या होते हैं, इनके काम क्या होते हैं। तो मानव में चार प्रकार के दांत पाए जाते हैं। अगर हम बात करें तो मानव में दांत चार प्रकार के पाए जाते हैं। दांत के अध्ययन को कहा जाता है ओडोंटोलॉजी। ओडोंटोलॉजी के अंतर्गत हम दांत का अध्ययन करते हैं। अगर आपको दांत के बारे में खूब अच्छे से जानकारी लेना है तो आप लोग ओडोंटोलॉजी शाखा होती है साइंस की, उसको पढ़िएगा। दांत के भाग की अगर हम बात करें तो दांत के दो भाग होते हैं, स्क्रीन पे आप लोग देख सकते हो। एक दांत का भाग होता है बाहरी, सफ़ेद सफ़ेद जो दिखता है, और एक होता है भीतरी। जो बाहरी होता है उसको कहते हैं इनामेल, और जो अंदर होता है उसको कहते हैं डेंटाइन। ठीक, अगर यहाँ पे एक क्वेश्चन और भी पूछा जाता है कि शरीर का सबसे कठोर भाग कौन सा होता है, तो मानव के शरीर में सबसे ज़्यादा दांत का भाग कठोर होता है, जिसको एनामेल कहते हैं। इनामेल जो होता है ये दांत का भाग होता है बाहरी, और मानव के शरीर का सबसे मजबूत भाग यही होता है, इससे मजबूत कोई हड्डी नहीं होती है। अगर इनामेल की बात करें बनता काहे से है, तो कैल्शियम एपेटाइट का बना हुआ होता है, कैल्शियम एपेटाइट का। और अंदर का जो डेंटाइन भाग होता है वो कैल्शियम और फास्फोरस का बना हुआ होता है। ठीक, इसके बाद में अगर बात करें दूध के दांत कितने होते हैं, अर्थात ऐसे कितने दांत होते हैं जो मानव में दो बार उगते हैं, मानव के जीवन में दो बार आते हैं, तो दो बार आने वाले दांत 20 होते हैं। 20 दांत ऐसे होते हैं जो मानव के जीवन में दो बार आते हैं, एक बार टूट जाएंगे फिर आ जाएंगे। मानव के जीवन में कुल कितने दांत निकलते हैं, अगर कुल की बात करें तो यहाँ पर आप लोग देख लेना, कुल की बात कर रहा है, कुल कितने निकलते हैं, तो 20 पहले निकलते हैं, वो टूट जाते हैं, फिर लाइफ पर्यंत चलते रहते हैं 32, यानी कि 20 निकले ये वाले और ये टूट गए, फिर से 20 आ जाते हैं और 32 वो वाले, अर्थात टोटल दांत होते हैं 52। मानव के शरीर में कुल दांत जो होते हैं वो 52 निकलते हैं। ठीक, और रहते कितने हैं, 32 रहते हैं, 20 पहले टूट चुके होते हैं। 14-15 साल की एज में ये दांत निकल के टूट भी जाते हैं। अगर बात करें हम स्माइली दांत किसे कहते हैं, स्माइली ट्रूथ, तो स्माइली ट्रूथ उन्हें कहा जाता है जब हम मुस्कुराते हैं और दांत दिखाई देते हैं, तो वो दांत होते हैं कृंतक। कौन होते हैं? कृंतक। कृंतक दांत हमको दिखाई देते हैं जब हम लोग मुस्कुराते हैं। ठीक, इसके बाद में अगर बात करें दांत के नाम कितने नाम इनके अगर बात की जाए 4 प्रकार के होते हैं, तो इनके नाम क्या होते हैं, तो इनके नाम आप लोग लिख लीजिए हमारे साथ में। तो चलो दोस्तों, अब हम बात करने जा रहे हैं कि जो दांत होते हैं इनके नाम क्या होते हैं। यहाँ पे हमने लिख रखा है आई से इंसीजर दांत होते हैं, इंसीजर का मतलब होता है कृंतक, ठीक। और फिर लिखा है सी, सी से होता है कैनाइन दांत, इसको कहते हैं रदनक। और फिर इसके बाद में हमने लिखा है PM, PM का मतलब होता है प्रीमोलर, इसका मतलब होता है अग्रचवर्णक दांत, ठीक। फिर लिखा है मोलर, मोलर का मतलब होता है चवर्णक दांत, ठीक। और यहाँ पे हमने dant Sutra लिख रखा है, बहुत अच्छे से आप लोग याद कर सकते हो। जैसे I2C1 है, I2C1 है, PM2M3, M गुणा 2 से हुई, dant Sutra है 3। ये सूत्र आप लोग याद कर लेना, I2C1 है, PM2M3, यहाँ पर लिख लो C1 है, C1, I2C1 है, PM2M3, M गुणा 2 से हुई, dant Sutra है 3। अब यहाँ पे dant Sutra आप लोग बना लीजिए। अच्छा, आपने नाम बताए हैं तो यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे हमने चित्र बना रखा है। तो कृंतक दांत किसे कहते हैं? देखो कृंतक दांत की अगर बात करें तो ये दो कृंतक दांत होते हैं, एक ये वाला कृंतक दांत, एक ये वाला। ये कौन सा दांत है? ये कृंतक दांत होता है, ठीक। ऊपर आप देख सकते हो, अगर इसको हम ऐसे बांट दें, 20 से डिवाइड कर दें ऐसे, तो इधर देखो I2 मतलब ये वाले दो हैं, ये कौन से दांत हैं? कृंतक, I2। फिर C1 है, C माने क्या होता है? रदनक दांत, रदनक दांत, ये कितना है? 1 है। फिर PM2 होते हैं, इसको कहते हैं अग्रचवर्णक, अग्रचवर्णक, ये कितने होते हैं? 2। फिर यम कितने होते हैं? 3, 3, इसका मतलब होता है चवर्णक। आप लोग देख सकते हो कृंतक 2 हैं, फिर रदनक 1 है, फिर अग्रचवर्णक 2 हैं, फिर चवर्णक 3 हैं, ठीक। अगर 2 से गुणा कर दें इन दांतों को तो बताओ एक चाप कंप्लीट हो जाएगी। जैसे ये मुंह है मेरा, तो इधर की एक चाप हमने बताया, यहाँ पे आधी चाप, अगर 2 से गुणा कर दें तो पूरी एक चाप कंप्लीट हो जाएगी, आराम से कंप्लीट हो सकती है। अर्थात अगर शरीर में देखे जाए कृंतक टोटल कितने होते हैं तो 2 इधर 2 उधर 4 हुए, 4 दूनी 8 कृंतक होते हैं, ठीक। रदनक कितने होते हैं? रदनक एक इधर एक इधर है, ठीक, तो ऐसे भी नीचे भी एक इधर एक इधर होगा, तो रदनक भी कितने होते हैं? 4। अगर चवर्णक की बात करें तो 2 इधर 2 उधर, मतलब 4 होते हैं एक चाप में, तो 4 दूनी 8 होते हैं अग्रचवर्णक। अगर चवर्णक की बात करें तो 3 इधर 3 उधर, मतलब 6 होते हैं एक चाप में, तो दोनों चापों में मिला के 12 होते हैं, ठीक।
ऐसे याद कर सकते हो। अब ये सूत्र देखो, I2C 1 है, PM2M 3 और MA गुणा 2 से हुई, dant Sutra है 3। इसको देखो I2 मतलब 2 ऊपर 2 नीचे, वहाँ पे देख सकते हो 2 ऊपर 2 नीचे। C1 है, C का मतलब रदनक, एक ऊपर एक नीचे। रदनक दांत जो होता है नुकीला दांत होता है, इससे रदनक से चीरने फाड़ने का काम करते हैं, कृंतक से काटने का काम करते हैं। कोई चीज़ काटना है तो आगे वाले दांतों से काटा जाता है, चीरना फाड़ना है तो साइड वाले दांतों से, और भी ज़्यादा कोई टाइट चीज़ है उसको चबाना है तो बिल्कुल पीछे वाले दांतों से हम चबाने का काम करते हैं। याद कर लेना, कृंतक से काटना, रदनक से चीरना फाड़ना, अग्रचवर्णक से भी चबाने का काम होता है, और बहुत टाइट चीज़ कोई है उसको तोड़ने का काम चवर्णक दांत करता है। अब ये वाला सूत्र देखो आप लोग, इसको गुणा 2 से कर दीजिए, तुम्हारे टोटल 32 दांत आ जाएंगे। कैसे आएंगे देखना भी इसमें। देखो 2 ऊपर हैं कृंतक, एक ऊपर रदनक, अग्रचवर्णक 2 और चवर्णक 3। तो ऊपर देखो 2 दूनी 4, 4 और 2 1 कम 2, 2 दूनी 4, 3 दूनी 6, ठीक। तो 6 अगर 6 बात करें तो 6 और इधर 10, तो 6 10 16, 16 16 दूनी 32, 32 दांत हो जाएंगे। कैसे? 16 ऊपर आएंगे, 16 कहाँ आएंगे? ऊपर आ जाएंगे, और 16 कहाँ आएंगे? नीचे दांत होते हैं। इसमें एक आपने सुना होगा अक्ल की दाढ़। अक्ल की दाढ़ क्या होती है, अक्ल का दांत किसे कहते हैं? तो याद कर लेना, अक्ल का दांत, अक्ल की दाढ़, अक्ल की दाढ़ की उसको क्यों कहते हैं? वो ऐसा होता है क्योंकि हमारी जब उम्र हो जाती है लगभग 16-17 साल, तब वो आती है। मतलब जब हमें अकल आ जाती है, हर एक चीज़ की तमीज़ होती है, अकल आ जाती है, तब वो दांत आता है। कौन सा? ये पीछे वाला दांत, ये वाले दांत, ये पीछे वाले दांत जो होते हैं ये 16-17 साल की उम्र जब होती है तब आता है, इसलिए इसको कहा जाता है अक्ल की दाढ़। ठीक, तो ये जो चवर्णक दांत होते हैं ये वाले, इनको अक्ल की दाढ़ भी कहा जाता है पीछे वालों को। ठीक, तो उम्मीद करता हूँ हमारी वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। ऐसे ही और जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मिलते हैं अगली क्लास के लिए, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।